तो कुछ स्टूडेंट का मुझे पर्सनली मैसेज आया था कि सर PWD कैंडिडेट्स के लिए कौन से कौन से वैकेंसीज है, कहाँ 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 पे आगे आने वाले जॉब में हमारे लिए रिजर्वेशन रखा गया है। तो वही हम लोग कौन से कौन से पोस्ट है, कहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो, सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे ये वीडियो में। तो सबसे पहले BARC की तरफ से जो वैकेंसी आई है जिसमें 4374 पोस्ट है, वहाँ पे टेक्निकल ऑफिसर है, साइंटिफिक असिस्टेंट बी है, टेक्नीशियन बी है and stipendiary training category one and category two है। तो उसमें कौन से कौन से पोस्ट के लिए यहाँ पे रिजर्वेशन रखा है वो देखते हैं। सबसे पहले सारे पोस्ट के लिए नहीं रखा है, डिसिप्लिन कौन से कौन से है, तो टेक्निकल ऑफिसर सी के लिए सबसे हाईएस्ट जहाँ पे डिग्री लगेगी वहाँ पे सिर्फ फिजिक्स, आर्किटेक्चर एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में ही यहाँ पे इन्होंने रिजर्वेशन रखा है। अगर आपके पास ये ये पर्टिकुलर पोस्ट के अलावा अगर आप किसी और डिसिप्लिन में अप्लाई करना चाहते हो तो या तो आपको कास्ट के रिजर्वेशन पे जाना पड़ेगा या फिर आपको डायरेक्टली ओपन कैटेगरी से या फिर अनरिजर्व कैटेगरी से आपको अप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि इन तीन डिसिप्लिन में ही यहाँ पे सिर्फ रिजर्वेशन रखा गया है। यहाँ पे नीचे नोट दिया है, वो भी एक बार ज़रूर से चेकआउट करना। यह था टेक्निकल ऑफिसर सी के लिए डिग्री वाला पोस्ट है। और साइंटिफिक असिस्टेंट बी या फिर टेक्नीशियन बी में यहाँ पे कोई भी पोस्ट के लिए इन्होंने रिजर्वेशन नहीं रखा है फॉर PWD कैंडिडेट्स। उसके बाद डायरेक्टली आते हैं कैटेगरी वन यानी कि स्टाइपेंडरी ट्रेनी पे। यहाँ पे भी आप नंबर ऑफ डिसिप्लिन है वो लेफ्ट साइड में देख सकते हो। इसके अलावा अगर आप किसी और डिसिप्लिन से अप्लाई करना चाहते हो तो या तो आप कास्ट के बेसिस पे या फिर डायरेक्टली अनरिजर्व या फिर ओपन कैटेगरी से आपको अप्लाई करना पड़ेगा। ये है कैटेगरी टू स्टाइपेंडरी ट्रेनी। तो कैटेगरी वन भी देख लिया और कैटेगरी टू टू में भी एक बार देख लेना, ठीक है। तो ये वीडियो हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया है, पूरा का पूरा कंप्लीट Notification, जॉब प्रोसेस कैसा होता है, फॉर्म फिलअप प्रोसेस भी हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया है। आपको ऊपर आई बटन पे इसका लिंक मिल जाएगा या फिर आप चैनल पे जाके भी चेकआउट कर सकते हो job updates के सेक्शन में, एक प्लेलिस्ट मैंने अलग से बनाई है। उसके बाद आता है Department of atomic energy. यहाँ पे थोड़ा नॉन टेक्निकल पोस्ट हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं, लेकिन इसका पे स्केल बहुत अच्छा है, 25,500 इसका बेसिक रहेगा। एज लिमिट है 18 से लेकर 27 ईयर तक। पोस्ट नेम है जूनियर परचेस असिस्टेंट या फिर जूनियर स्टोर कीपर। इसका भी हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया है। ये जो Notification रिलेटेड और एवरीथिंग इन डिटेल में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया, चैनल पे आपको मिल जाएगा। टोटल 65 पोस्ट है, उसमें से तीन पोस्ट है वो PWD students के लिए यहाँ पे वैकेंट रखी गई है। नेक्स्ट वैकेंसी है F S C T FACT की तरफ से, यानी कि fertilisers and chemicals Travancore limited की तरफ से। ये हम लोगों ने डिटेल में डिस्कस नहीं की है, लेकिन इसका पीडीएफ है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे मैनेजमेंट ट्रेनिंग, आप नंबर देख सकते हो, फोर्थ नंबर का जो पोस्ट कोड है, management training chemical, management training electrical, management training instrumentation. तो ये तीन पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे कोई भी इन्होंने अलग से एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के अलावा एडिशनल हमारे पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा है। टोटल यहाँ पे केमिकल के लिए थर्टीन वैकेंसीज है, इलेक्ट्रिकल के लिए थ्री वैकेंसीज है एंड इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए यहाँ पे टू वैकेंसीज है, जिसमें से तीनों पोस्ट में एक एक जो पोस्ट है वो यहाँ पे रिजर्व करके रखी है फॉर the PWD candidates. कौन से टाइप की डिसेबिलिटी यहाँ पे इन्होंने अलाउ की है, यहाँ पे यहाँ पे ब्रैकेट में देख सकते हो। इसका इन डिटेल में यहाँ पे नीचे इन्होंने फुल फॉर्म यहाँ पे दिया है। तो इसका भी पीडीएफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो इसके अलावा ये तो आने वाले एग्जाम्स हो गए, तो महाजेनको के रिलेटेड भी कुछ स्टूडेंट का मुझे मैसेज आया कि सर कौन से कौन से पोस्ट के लिए कितने नंबर ऑफ वैकेंसीज रिजर्व करके रखी, क्योंकि इन डिटेल में वहाँ पे नंबर नहीं लिखा गया था। तो असिस्टेंट इंजीनियर के लिए टोटल 14 वैकेंसीज रिजर्व करके रखी है एंड जूनियर इंजीनियर के लिए टोटल 13 वैकेंसीज है वो वहाँ पे रिजर्व करके रखी है। इन्होंने यहाँ पे कहा भी है कि टोटल 4% आपको हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन मिलेगा। इसका मतलब क्या है, हम लोग सबसे पहले देखते हैं मैकेनिकल का। मैकेनिकल ब्रांच में असिस्टेंट इंजीनियर के लिए टोटल 122 पोस्ट है, उसमें से अगर आप 4% निकालोगे यानी कि 5 से 6 पोस्ट है वो आपके लिए रिजर्व करके रखिए। Same for the electrical, electrical में भी असिस्टेंट इंजीनियर के लिए टोटल 122 पोस्ट है, इसमें से भी 4% अगर हम लोग निकालेंगे तो 5 से 6 पोस्ट है वो आपके लिए यहाँ पे रिजर्व करके रखी होंगी। और इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए टोटल 61 पोस्ट है, तो इसमें से 2 से 3 पोस्ट है वो यहाँ पे इन्होंने आपके लिए रिजर्व करके रखा है। तो असिस्टेंट इंजीनियर का टोटल इन्होंने नंबर दिया है 14, मतलब मेरे ख्याल से इसमें से 6 पोस्ट रहेंगी, इसमें से 6 पोस्ट रहेंगी और इसमें से इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए टोटल 2 पोस्ट है वो वैकेंट करके रखेंगी for the assistant engineer. Junior engineer के लिए भी एक बार चेक करके लेते हैं, 116 वैकेंसीज है। इसका भी अगर आप देखोगे तो 5 से 6 ही आता है, 4% निकालोगे तो। इसका भी 116 पोस्ट है फॉर इलेक्ट्रिकल के लिए, इसका भी 5 से 6 स्टूडेंट्स के लिए भी रिजर्व करके रखा होगा। एंड लास्ट वन है जहाँ पे है 58 फॉर इंस्ट्रूमेंटेशन, यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो दो अराउंड एक से दो यहाँ पे वैकेंसी वो रिजर्व करके रखी, यहाँ पे 13 है, तो यहाँ पे शायद 6 6 और यहाँ पे 1 हो सकता है या फिर 5 5 3 भी यहाँ पे ले सकते हैं। तो इन्होंने एग्जैक्ट नहीं दिया, लेकिन most probably six six and one ही यहाँ पे होगा। तो ये है जूनियर इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर के लिए भी वैकेंसी जो हुआ है महाजेनको का प्रोसेस। तो ये अपकमिंग एग्जाम्स है जो तीन मैंने यहाँ पे बताया, तो यहाँ पे आप इजीली अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको और भी कुछ जानना है, इसके रिलेटेड कुछ भी डाउट है, नीचे कमेंट्स में मुझे पूछ सकते हो। इसके अलावा अगर आपकी और भी कुछ जानकारी चाहिए जिसके ऊपर मुझे वीडियो बनाना अगर आपको लग रहा है तो वो भी मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बताना, उसके ऊपर भी हम लोग ज़रूर से वीडियो लेके आएंगे। ठीक है, तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ।